Patna Kalam मुगल साम्राज्य के पतन के कारण जब शाही दरबार में इन कलाकारों को प्रश्रय नहीं मिला तो ये अन्य क्षेत्रों में रहने लगे। 1760 में लगभग ये चित्रकार संरक्षण की खोज में बंगाल के मुर्शिदाबाद पहुँचे। उसके बाद कुछ चित्रकार पटना में भी आकर बसे। इन्होंने लोदी, कटरा, मच मच्छरहट्टा, आरा तथा दानापुर में बसकर चित्रकला के क्षेत्रीय रूप को विकसित किया। यह चित्रकला शैली ही Patna Kalam या पटना शैली कहलाई। Patna Kalam के अधिकांश चित्रकार पुरुष पुरुष हैं, अतः इस शैली को पुरुषों की चित्रकला भी कही जाती है। Patna Kalam के चित्र लघु चित्रों की श्रेणी में आते हैं, जिन्हें अधिकतर कागज़ और कहीं कहीं हाथी दांत पर बनाया गया बनाया गया है। इस शैली में व्यक्ति विशेष पर्व त्यौहार एवं उत्सव तथा जीव जंतुओं को महत्व दिया गया। इस शैली में ब्रश से ही तस्वीर बनाने और और रंगने का काम किया जाता था। इसमें गहरे भूरे लाल रंग, हल्के पीले और गहरे नीले रंगों का प्रयोग किया गया है।